अम्माला में C.I.A. 1 ने लॉरेंस विश्णोई गैंग के शार्फ शूटर गुर्गों को गिर्फतार किया है लॉरेंस विश्णोई गैंग के गुर्गों ने अम्माला में एक व्यक्ति को जान से मानने की धमकी दी थी जिसके सूचना जब पुलीस को मिली तो C.I.A. 1 ने लॉरेंस विश्णोई गैंग के पांच आरोपियों को धर्दबोचा आपको बता दे कि लॉरेंस विश्णोई गैंग पहले भी काफी चर्चा में रहता है और इस गैंग के काफी लोगों के नाम बड़े बड़े अपरादों में स्लिप पाए गई है इन पांचो आरोपियों से असला एक कारवे बाइक ब्रामत की गई है जिस से ये आरोपि रैकी किया करते थे जानकारी देते हुए A.S.P. पूजा डाबला ने बताया कि लॉर्स मिश्णोई गैंग के गुर्गों ने अमबाला में एक वेक्ति को जान से मानने की धमकी दी है जिसके बाद C.I.E.A. ने कारवाई करते हुए पांच आरोपियों को गिरिफतार किया है जिसमें से दो शार्फ शूटर को पंजाब से और तीन अपराधियों को यमनानगर से गिरिफतार किया है इसके साथ ही उनसे असला और कार वेबाईक ब्रामत की गई है पुलीस अब कोर्ट में पेश कर रिमांड लेगी नगल पुलीस टेशन में हमारे यहां एक मुकदमा दर्ज हुआ था शिकायत करता ने कराया कि उसको जो है जान से मारने की धमकी दी गई है तो हमने 20 दिसम्बर को जो है मुकदमा धारा 506, 34, 120 B के तहत हमने मुकदमा दर्ज कर दिया था तो उसके बाद जो है उसको शक है कि कोई उसकी रेकी कर रहा है और उसको जान से मारना चाहता है तो जान तुरंट CIA-11 की टीम को हमने सौब दी थी जो इन्वेस्टिकेशन में आया उसके इन्वेस्टिकेशन के अंडर हमने दो रोपी जो है हमारे पिपलानी मुपाल से आये और रमेश निवासी गाउं दीपला थाना सेवा बाड में राजस्थान से है तो अरेस्ट करके इनको तीन दिन के रिमान पे लिया गया था जो रिमान के दुरान जो है इन्होंने अनुसान रिमान के दुरान जो बताया कि इन्होंने जो शिकायत कर इसको ये मारना चाते थे लेकिन इसकी पैचान में अंतर होने के कारण पैचान सही ना होने के कारण जो है इनकी कोशिश असफल रही और इन्होंने तीन जो है और नाम अपने उसमें बताए हरपरीत सिंग निवासी गाओं जटेडी थाना बिलासपूर जिला यमना नगर इन्होंने जो है ये बताया कि ये तीन लोग हैं जो रेक्की कर रहे थे और इन्होंने ही जो है असला इनको दोनों को सप्लाई करा था तो इनके जो है कनफेशन के बेसवे फिर हमने इनको भी अरेस्ट करा तीनों को और अब जो है आज इनको अदालत में पेश कर दिया जा इनसे भी जो है गहनता से पूश्ताच करी जाएगी कि जो है असला कहां से लेके आ रहे थे ये